हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। यदि आप हमें आज हमारे चैनल से पहली बार देख रहे हैं या फिर आपने हमारे स्टडी व्यू Education चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम हमारे स्टडी व्यू Education चैनल पर steno से रिलेटेड पूरा कोर्स है जो फ्री ऑफ कॉस्ट करवा रहे हैं और जो अभी हाल ही में Rajasthan high court stenographer की जो वैकेंसी चल रही है उससे रिलेटेड जो dictation है, Leagal Dictation का बोलबाला है कि अभी जो इस बार है वो Leagal Dictation पे ही मैटर आएगा, तो उसकी अपडेट हम रोज़ अपने चैनल पे नई नई dictation के साथ लाते रहते हैं। आज मैं आपको 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड से dictation लिखवाऊंगी। Dictation स्टार्ट होती है 5 सेकंड बाद। रेडी स्टार्ट। जहाँ जनसंख्या बढ़ेगी वहाँ यह निश्चित है कि महंगाई बढ़ेगी तथा अनेक दरिद्रता विषयक व्याधियाँ पैदा हो जाएंगी। विराम। भूमि सीमित है, कौमा यदि जनसंख्या अधिक बढ़ गई तो खाद्यान्न संकट पैदा होगा, कौमा लोग भूखे मरने लगेंगे, कौमा कृषि भूमि की कमी, कौमा मारपीट, कौमा छीना झपटी, कौमा चोरी डकैतियाँ बढ़ेंगी। विराम। जीवन स्तर में बुरी तरह से गिरावट आएगी। विराम। अधिकांश जनसंख्या के कारण स्वास्थ्य, कौमा शिक्षा, कौमा रोटी, कौमा कपड़ा और मकान की सही व्यवस्थाएं नहीं हो सकेगी। विराम। हमारे देश के लिए तो जनसंख्या वृद्धि अभिशाप बन चुकी है, इसलिए तो भूतपूर्व प्रधानमंत्री विस्फोट विषयक हानियों को दृष्टिगत रखते हुए कहा था, जनसंख्या के तीव्र गति से बढ़ते रहने पर योजनाबद्ध विकास करना बहुत कुछ ऐसी भूमि पर मकान खड़ा करने के समान है, कोमा जिसे बाढ़ का पानी बराबर बाहर ले जा रहा है। विराम। पैरा। जो बच्चा एक मुँह लेकर आता है वह दो हाथ लेकर आता है। विराम। आशय यह है कि दो हाथों से पुरुषार्थ करके व्यक्ति अपना एक मुंह तो भर ही सकता है, पर बात देश के औद्योगिक विकास से जुड़ी है। विराम। यदि देश की अर्थव्यवस्था बहुत सुनियोजित हो तो वहाँ रोजगार के अवसरों की कमी नहीं रहती। विराम। अब बड़ी मशीनों और उनसे भी अधिक शक्तिशाली कंप्यूटरों के कारण लाखों लोग बेरोजगार हो गए और अधिकाधिक होते जा रहे हैं। पैरा चेंज। दिनांक एक नौ दो हज़ार दस को परिवादी व परिवादी के परिवार के तमाम सदस्य खाना खाकर सोए थे, कोमा। जब सुबह उठे तो परिवादी ने देखा कि परिवादी का पुत्र सोनू घर पर नहीं था व ना ही परिवादी का मोटरसाइकिल घर पर था, कोमा। जिस बाबत इधर उधर पता करने पर भी किसी बात का पता नहीं चला, कोमा। उसके कुछ समय पश्चात परिवादी के छोटे लड़के दीपक के पास परिवादी के बड़े लड़के सोनू का फोन आया कि सोनू व मुलजिम बग्गा सिंह की लड़की रमन, जो कि पूर्व में एक दूसरे से परिचित थे, कोमा बालिग थे, वह आपस में शादी करना चाहते थे, कोमा। जिस बाबत परिवादी ने मुलजिम बग्गा सिंह के घर पर जाकर इस बाबत कई बार बग्गा सिंह को सचेत भी किया था कि आपकी पुत्री व मेरा पुत्र के आपस में प्रेम प्रसंग हैं, वह दोनों अलग अलग समाज से हैं, तो इस बात पर बग्गा सिंह नाराज हो गया व परिवादी के साथ भी अभद्र व्यवहार किया था। विराम। उक्त दोनों ने परिवादी के बेटे दीपक को फोन करके बताया कि हम लोग आपस में शादी कर करने के लिए घर से भाग गए थे, परंतु रमन के परिवारजनों को इस बाबत पता चल गया है व इन्होंने हमारे पीछे गाड़ी लगा रखी है, कॉमा वह हमें जान से मार देंगे, विराम। तब परिवादी व उसका बेटा दीपक घर से सोनू को बचाने के लिए निकले तो रास्ते में ही उक्त मुलजिमान परिवादी व दीपक को मिल गए व उन्होंने कहा कि हमने सोनू को तो मारकर नहर में गिरा दिया है व अब तुम्हें सबक सिखाते हैं। वह परिवादी व दीपक को पकड़कर जबरन गाड़ी में डाल दिया व ले जाने लगे तो परिवादी बचकर भाग गया व दीपक को मोटरसाइकिल सहित गाड़ी में डालकर ले गए, कॉमा तब परिवादी ने अपने बहनोई को फ़ोन किया व उसे मौका पर बुलाया तथा परिवादी व उसका बहनोई दीपक को ढूंढते हुए निकले तो दीपक जीवन नगर के पास घायल अवस्था में पड़ा मिला। पैरा परिवादी के पुत्र को तमाम मुलजिमान ने एक राय होकर उनके मोटरसाइकिल के पीछे अपनी गाड़ी लगाकर उनको रास्ते में रोककर जबरदस्ती मारपीट की है व मारपीट करके उसे बेहोश करके नहर में फेंक दिया व अपनी पुत्री रमन को जबरन अपने साथ ले गए। स्टॉप। Dictation अच्छी लगी हो तो आप हमारे स्टडी Education चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और विजिट तो ज़रूर कीजिएगा। एक बात और स्टूडेंट्स मैं आपसे कहना चाहूँगी कि हमारे Rajasthan high court stenographer की जो हिंदी की dictation है, जो हिंदी का एग्ज़ाम है, वो सत्तर वर्ड पर मिनट की स्पीड से आने वाला है। तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि हम 80 और पचासी के बीच अपनी स्पीड की प्रैक्टिस करें तो बहुत इनफ है। इससे ज़्यादा अपने को 80 प्लस लिखने की, 90 प्लस, 100 प्लस लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर अपन 80-90 वर्ड पर मिनट की स्पीड से अगर प्लस में लिखते हैं तो वहाँ हमारी गलतियाँ आने की संभावना ज़्यादा बनी रहती है और हम अपने आप को जज भी नहीं कर पाएंगे। इसीलिए अपने को रखना चाहिए कि हम अपन हैं जो 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड से प्रैक्टिस करें ताकि हमारी गलतियाँ कम से कम आएँ और अपन जो अपना एफिशिएंसी और एक्यूरेसी का जो है वो पार्ट है उसको ज़्यादा से ज़्यादा कवर करें। उस, उसका कोई भी क्वेश्चन अपने से छूटना नहीं चाहिए एफिशिएंसी वाले में।
तो अपन उसी पे ज़्यादा ध्यान करें। टाइपिंग स्पीड का अपना बढ़ाएं। अपने पास जो है सत्तर वर्ड पर मिनट की स्पीड से जो सात मिनट का अपने पास जो सात मिनट का जो अपने पास मैटर आएगा उसको ट्रांसलेट करने के लिए अपने को सिर्फ और पचास मिनट ही चाहिए, तो अपन उसमें कर लेंगे। परंतु जो एक्यूरेसी वाला जो है अपना टेस्ट है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें, वो हमसे ज़्यादा स्पीड बनानी चाहिए, वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा उस पर प्रैक्टिस करें। धन्यवाद।